kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को प्रवर्तन निदेशालय ने दिल्ली की आबकारी नीति में कथित घोटाले के संबंध में पूछताछ के लिए बुलाया था। उन्हें 21 दिसंबर को ED कार्यालय पहुँचना था, लेकिन वो अब ED के साथ पूछताछ में शामिल नहीं होंगे। जानकारी सामने आ रही है कि वो विपश्यना करने के लिए बेंगलुरु चले गए हैं। अगले 10 दिन वो वहीं रहेंगे। हर साल वो 10 दिनों के लिए विपश्यना करने जाते हैं। पहले अरविंद केजरीवाल मंगलवार यानी कि 19 दिसंबर को ही विपश्यना के लिए जाने वाले थे, लेकिन इंडी गठबंधन की बैठक की वजह से वो एक दिन बाद बुधवार यानी कि 20 दिसंबर को रवाना हुए। जानकारी के मुताबिक प्रवर्तन निदेशालय ED ने अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए यह दूसरी बार समन भेजा था। इससे पहले केजरीवाल को ED ने 2 नवंबर को दिल्ली के शराब घोटाले के मामले में तलब किया था, लेकिन वह नोटिस को अवैध और राजनीति से प्रेरित बताते हुए पूछताछ में शामिल नहीं हुए थे। इस बार भी वो ED के सामने पेश नहीं होंगे। aamadmiparty के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा ने कहा है कि मुख्यमंत्री हर साल विपश्यना के लिए जाते हैं। इस बारे में कार्यक्रम पहले से तय था। aamadmiparty ने ED के समन के समय पर सवाल उठाते हुए कहा कि पार्टी के वकील नोटिस को समझ रहे हैं और कानूनी रूप से सही कदम उठाए जाएँगे। विपक्षी दलों ने केजरीवाल पर आरोप लगाया है कि वह ED के सामने पेश होने से बच रहे हैं क्योंकि उनके पास कुछ छिपाने की बात है। ED का भी कहना है कि केजरीवाल से पूछताछ जरूरी है क्योंकि उनके नाम का उल्लेख कथित घोटाले के संबंध में कुछ दस्तावेजों में हुआ है। दिल्ली की आबकारी नीति में घोटाले में सामने आया था। इस नीति के तहत दिल्ली सरकार ने शराब की बिक्री और लाइसेंसिंग का काम निजी कंपनियों को दे दिया था। इस नीति पर कई सवाल उठे थे, जिसमें यह भी सवाल था कि क्या इस नीति से दिल्ली सरकार को राजस्व में नुकसान हुआ है। ED ने इस घोटाले की जांच शुरू की और उसने कई लोगों से पूछताछ की। केजरीवाल के अलावा इस घोटाले में कई अन्य लोगों के नाम भी सामने आए, जिनमें दिल्ली के उप मुख्यमंत्री manishsisodia भी शामिल हैं। manishsisodia, sanjaysingh जैसे महत्वपूर्ण लोग इस मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। तो वहीं आपको बता दें कि केजरीवाल हर साल 10 दिनों के लिए विपश्यना शिविर में भाग लेते हैं। शिविर में वे ध्यान की गहरी तकनीकों का अभ्यास करते हैं। केजरीवाल का कहना है कि विपश्यना में उन्हें अपने आसपास की दुनिया को अधिक जागरूकता और समझ के साथ देखने में मदद की है। उन्होंने कहा है कि विपश्यना ने उन्हें एक अधिक शांत और संतुलित व्यक्ति भी बनाया है। अब देखना यह है कि क्या केजरीवाल की तरफ से ED को समन का जवाब भेजा जाएगा या नहीं। इसके बाद ED इस मामले में यह तय कर सकती है कि केजरीवाल को लेकर उनकी आगे की रणनीति क्या होगी। हो सकता है कि एजेंसी aamadmiparty के संयोजक को तुरंत ही नया समन भेजे या फिर उनके आने के बाद ही उन्हें दोबारा बुलाए। तो वहीं बता दें कि ED ने इस केस में अरविंद केजरीवाल को पिछली बार समन भेजकर 2 नवंबर को पेश होने के लिए कहा था, लेकिन इस दौरान भी वह पेश नहीं हुए थे।
केजरीवाल ED के समन के बाद पेश नहीं हुए तो एजेंसी आगे क्या कर सकती है? ये समन मनी लॉन्ड्रिंग के तहत है। ED पेश होने वाले को जायज वजह बताने पर समय दे सकती है, फिर दोबारा या उसके बाद समन दे सकती है। कोई भी ED के समन पर तीन बार नहीं आया तो वो कानूनी रास्ता अपना सकती है। इसके बाद ED गैर जमानती वारंट के लिए कोर्ट में अर्जी लगा सकती है। कोर्ट फिर गैर जमानती वारंट जारी कर सकती है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।